हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो मॉर्निंग अपडेट में सभी लोगों का स्वागत है। जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए और जो भी आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एजुकेशन संबंधित उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि कितनी सारी न्यूज़ हम लोगों को लेना है आज। कोरोना की तीसरी लहर भी आएगी, इसके बारे में बात करेंगे। प्रोफेशनल कोर्स के छात्र नहीं होंगे प्रमोट और सभी छात्रों को प्रमोट करने की मांग जो है वो तेज हो चुकी है। आरक्षण को लेकर भी खबर है, TGT प्रवक्ता के आवेदन बंद होंगे और इसके अलावा भी बहुत सारी न्यूज़ है। ठीक है, सारी न्यूज़ को हम लोगों ने यहाँ पर नहीं सेट किया है, तो इसके अलावा भी न्यूज़ है, तो हम लोग देर नहीं करेंगे, सीधा न्यूज़ की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन रिक्वेस्ट तो छोटी सी यही है कि अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को SCRIBE कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली जो है एजुकेशन संबंधित अपडेट आपको मिलती रहती है। चलिए एक एक करके हम लोग सारी जो है न्यूज़ को देखते हैं। पहली न्यूज़ जो है ये ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है नहीं, बहुत ख़राब न्यूज़ है ये, और ये लगभग हर एक जो है न्यूज़पेपर में, चाहे दैनिक जागरण का पेपर हो, चाहे अमर उजाला का पेपर हो, चाहे हिंदुस्तान का पेपर हो, और ये लगभग आपको मेन पृष्ठ पर ही मिल जाएगा। तो बात करें तो यहाँ पर लिखा है कोरोना की तीसरी लहर आना तय। आप सभी लोगों को पता है कि पहली लहर जो आई थी वो खतरनाक थी, दूसरी लहर और भी ज़्यादा खतरनाक हुई, और तीसरी लहर के बारे में अभी ये नहीं कहा गया कि खतरनाक होगी या अच्छी होगी, लेकिन तीसरी लहर आएगी ये बताया गया है। ये नई दिल्ली से न्यूज़ है। इसमें लिखा गया कि देश के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन ने बुधवार को कहा कि कोरोना वायरस के संक्रमण की दूसरी लहर का अंदाजा नहीं था। इतनी भीषण और लंबी कोविड लहर के बारे में पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सका था। उन्होंने आशंका जताई कि तीसरी लहर भी आएगी। राघवन ने कहा कि तीसरी लहर अपरिहार्य है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि कब आएगी और किस स्तर की होगी, लेकिन हमें इसके लिए पूरी तरह से तैयार रहना चाहिए। तो यहाँ पर के राघवन जी ने बताया है कि तीसरी लहर जरूरी नहीं कि ज़्यादा खतरनाक ही हो, लेकिन हमें उसके लिए जो तैयारी है वो प्रिपेयर करनी है, पहले से ही सारी व्यवस्थाएं हम लोगों को कर लेनी है। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग अपनी अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ ये है पीजी प्रोफेशनल कोर्स को लेकर, ये भी आज के न्यूज़पेपर में निकला है इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। जैसा कि आपको पता है कि कल भी इस पे निकला था कि यूजी पीजी के जो है सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के बच्चे जो हैं उनको प्रमोट किया जाएगा। आज के भी न्यूज़पेपर में कुछ निकला है, लेकिन आज जो निकला है पीजी प्रोफेशनल कोर्स के पहले सेमेस्टर के छात्रों को देनी होगी परीक्षा। इलाहाबाद विश्वविद्यालय परीक्षा समिति ने मंगलवार को वार्षिक एवं सेमेस्टर परीक्षाओं को जारी आदेश में किए बदलाव। यहाँ पर लिखा गया कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय परीक्षा समिति ने 4 मई को जारी वार्षिक एवं सेमेस्टर परीक्षाओं के निर्णय में बदलाव किया है। परीक्षा समिति की ओर से जारी संशोधित आदेश में कहा गया है कि अब पीजी एवं प्रोफेशनल कोर्स के पहले सेमेस्टर के छात्र को भी अंतिम सेमेस्टर के छात्रों के साथ परीक्षा में शामिल होना होगा, जबकि पीजी एवं प्रोफेशनल कोर्स की पहली और अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं कोरोना की स्थिति को देखते हुए जुलाई अगस्त में होंगी। तो इस पर फिलहाल कल भी न्यूज़ निकली थी, आज भी न्यूज़ निकली है। इसमें इन्होंने कहा है कि पीजी प्रोफेशनल कोर्स के पहले और अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं कोरोना की स्थिति को देखते हुए जुलाई और अगस्त में की जाएंगी। तो इस पर हम लोगों ने कल जो है पूरी अपडेट देख ली है, तो आज मुझे नहीं लग रहा है इस पर ज़्यादा बात करनी चाहिए। लेकिन आपको मैं बता दूं कि प्रोफेशनल कोर्स के पहले सेमेस्टर को छात्रों को देनी होगी परीक्षा। बाकी अगर आपने कल की न्यूज़ नहीं देखी है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप अच्छे से इनको पढ़ सकते हो किन का पेपर होगा और कब पेपर होगा और कौन बच्चे प्रमोट हुए हैं। बाकी अगला न्यूज़ है कि सभी छात्रों को प्रमोट करने की मांग है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है और स्थिति जो है दिन ब दिन खराब होती जा रही है। सारे जगहों पर ग्रीष्मकालीन अवकाश भी है, सहारे की यूनिवर्सिटी में पंद्रह मई तक, कहीं पर जून में भी ग्रीष्मकालीन अवकाश जो है वो चला गया है। तो चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पर सभी छात्रों को प्रमोट करने की मांग। ऐसे में बच्चे जो हैं वो सभी छात्रों को प्रमोट करने की मांग कर रहे हैं कि हमें प्रमोट किया जाए, हम जो है पेपर नहीं देंगे या बहुत स्थिति खराब है इससे में हम पेपर दे नहीं सकते हैं। तो क्या न्यूज़ है प्रयागराज से देखते हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में छात्र संघ भवन पर छात्र संघ बहाली को लेकर छात्रों का अनशन बुधवार को भी जारी रहा। अजय यादव के नेतृत्व में चल रहे आंदोलन में शामिल छात्रों का कहना है कि दूसरों छात्रों की तरह विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को परीक्षा से मुक्त रखा जाए। छात्रों का कहना है कि इससे अगली शैक्षिक सत्र समय से शुरू हो सकेगा। मांग करने वाले वालों में राहुल पटेल, अभिषेक यादव, मोहम्मद सलमान, मोहम्मद मसूद अंसारी, अलिका प्रसाद, सुजीत मल्ल, सुधीर यादव शामिल रहे। एनएसयूआई के अभिषेक द्विवेदी ने भी विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक से सभी छात्रों को प्रमोट करने की मांग की है। हालांकि देखो ये न्यूज़ जो है प्रयागराज से है, लेकिन हर एक यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी के वो छात्र हों, वो जो है अपने आप को प्रमोट करने की मांग कर रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि इस कोरोना काल में हमें पेपर न देना हो, हमारा जो है प्रमोट हो जाए ताकि मेरा एक जो है साल भी ना बर्बाद हो। क्योंकि अगर जाहिर सी बात है पेपर अगर लेट कराएंगे, सितंबर अक्टूबर में या अगस्त में पेपर होता है, तो अगला सत्र जो है वो लेट हो जाएगा। तो ऐसे में कोई समय बर्बाद नहीं करने चाहते हैं। हर एक यूनिवर्सिटी के बच्चे यही चाहते हैं कि हाँ हम प्रमोट हो जाए और हमारा अगला सत्र जो है अच्छे से स्टार्ट हो सके। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने अगली न्यूज़ की तरफ। तो इस न्यूज़ के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। अब बात करते हैं आरक्षण को लेकर। मारक ये जो है कल ही हमारे पास न्यूज़ आ गई थी, लेकिन कल टाइम ना मिलने के कारण हम इसको दे नहीं पाए थे। लेकिन कोई बात नहीं, मुझे पता था कि मैं मॉर्निंग अपडेट में दे दूंगा। कुछ लोगों को पता भी होगा पहले से ही ये न्यूज़ और कुछ को नहीं पता है, तो मैं आपको अब बता देता हूँ। लिखा है मराठा आरक्षण निरस्त, पचास फीसदी से ज़्यादा कोटा असंवैधानिक। एक मराठा आरक्षण होता था तो उसको जो बताया गया कि जो पचास फीसदी से ज़्यादा अगर कोटा होता है तो वो असंवैधानिक होता है। मैं इस न्यूज़ को थोड़ा सा पढ़ूंगा। नई दिल्ली से सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को अहम फैसले में मराठा आरक्षण को निरस्त कर दिया। अदालत ने महाराष्ट्र सरकार के फैसले को असंवैधानिक करार देते हुए इसे उच्च शिक्षा व नौकरियों में दिए कोटे को आरक्षण की अधिकतम सीमा यानी पचास फीसदी का उल्लंघन बताया है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ बानवे में इंदिरा साहनी मामले में दिए अपने फैसले पर पुनर्विचार से भी इनकार कर दिया। उनतीस साल पहले दिए इस फैसले में नौकरियों और शिक्षा में आरक्षण की अधिकतम सीमा पचास फीसदी तय की गई थी। जस्टिस अशोक भूषण की अध्यक्षता वाली पांच सदस्यीय संविधान पीठ ने महाराष्ट्र राज्य सामाजिक व शैक्षिक रूप से पिछड़ा वर्ग अधिनियम दो हज़ार अठारह को निरस्त कर दिया। पीठ ने कहा कि मराठा समुदाय को शैक्षणिक व सामाजिक रूप से पिछड़ा नहीं माना जा सकता, उन्हें आरक्षण के दायरे में लाना ठीक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने पचास फीसदी से ऊपर आरक्षण को समानता के मौलिक अधिकार के खिलाफ बताया है। तो ये है महाराष्ट्र से न्यूज़ थी। इसमें मराठा के जो हैं आरक्षण को जो है निरस्त किया गया है और ये कहा गया है कि 50 फीसदी से ज़्यादा जो है आरक्षण नहीं देना चाहिए, किसी भी फील्ड में नहीं देना चाहिए। तो ये एक न्यूज़ अगर आप चाहते हो तो आप इसकी स्क्रीनशॉट लेकर आप इन्हें अच्छे से पढ़ सकते हो। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। तो अगली जो न्यूज़ है वो कोरोना कर्फ्यू में स्थगित हो TGT प्रवक्ता के आवेदन। जैसा कि पता है आप सभी लोगों को TGT प्रवक्ता के जो आवेदन है वो स्टार्ट है, लेकिन आप सभी को पता है लॉकडाउन होने की वजह से जो है बहुत सारे जो है कैफ़े बंद हैं, लोग जाकर वहां पर अपना आवेदन नहीं करा सकते हैं। तो ऐसे में ये मांग की गई है कि अगर अभी जो है कर्फ्यू चल रहा है या लॉकडाउन चल रहा है तो इस टाइम पर जो है आवेदन जो है वो बंद कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है जो लोग कैफ़े पर जाते हैं तो कैफ़े जो है इस टाइम पर बंद है और बच्चे अभी इतने भी बच्चे जागरूक नहीं हुए कि वो अपनी मोबाइल से इसका आवेदन कर सकें और मुश्किल भी होती है, कर भी नहीं पाते हैं बच्चे, बस कुछ परसेंट बच्चे कर पाते हैं। तो ऐसे में थोड़ी सी न्यूज़ पढ़ेंगे हम लोग। इसको लिखा है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से इन दिनों TGT प्रवक्ता भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं। कोरोना कर्फ्यू के चलते प्रदेश भर में सब कुछ बंद होने से अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन में परेशानी हो रही है। कर्फ्यू में बंदी के चलते प्रदेश भर में साइबर कैफे और ऑनलाइन आवेदन करने वाले इंस्टीट्यूट बंद हैं। ऐसे में अभ्यर्थी फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। अभ्यर्थियों ने चयन बोर्ड से कर्फ्यू के दौरान ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया स्थगित करने की स्थिति में सुधार होने के बाद ऑनलाइन आवेदन शुरू करने की मांग की है। तो ये अभ्यर्थियों ने ही मांग किया है शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से कि अभी जो है इसको रोक दिया जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले न्यूज की ओर। अब यहाँ अगली न्यूज है एमटीएस से संबंधित है। एमटीएस 2019 के अभ्यर्थियों अभी तक को नहीं मिला नियुक्ति, यानी दो साल हो चुका है जो एमटीएस के जो अभ्यर्थी थे इनको नियुक्ति नहीं मिली है। चयन के बाद अभ्यर्थियों को नहीं बांटे गए विभाग, देरी पर उठे सवाल। लिखा है कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की ओर से मल्टीटास्किंग स्टाफ परीक्षा 2019 का परिणाम घोषित करने के बाद चयनित अभ्यर्थियों को अभी तक विभाग का आवंटन नहीं किया गया है। विभाग आवंटन के बाद ही नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ सकेगी। विभाग के आवंटन नहीं होने से चयनित अभ्यर्थी नौकरी के इंतजार में भटक रहे हैं। तो ये दिक्कतें हैं क्योंकि 2019 में ये लोग सेलेक्ट हुए और आज दो साल हो गए हैं, 2021 हो गया है, लेकिन इन लोगों को अभी भी विभाग नहीं बांटे गए हैं। बाकी अगर आप एमटीएस से संबंधित हो तो आप स्क्रीनशॉट लेकर इनको अच्छे से पढ़ सकते हो। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ कि सारे न्यूज हो चुके होंगे। मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइज करता हूँ इसको। ठीक है, तो लगभग सारी न्यूज़ हो चुकी है और मुझे नहीं लग रहा है कि अब इसमें कोई भी न्यूज़ बची है। तो अगर न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कोशिश करता हूँ कि सारे न्यूज़ जो है आपको यहाँ पर कवर करा दिया जाए। अगर एक आधी न्यूज़ बच भी जाती है तो उसको थोड़ी देर में मैं वैसे भी ले आता हूँ, ठीक है, क्योंकि सुबह जो है सारी न्यूज़ पेपर पढ़कर फिर आपके लिए न्यूज़ लाना होता है, चाहे दैनिक जागरण हो, हिंदुस्तान हो, अमर उजाला हो या जो भी है, टाइम्स ऑफ इंडिया हो, इंग्लिश के भी न्यूज़ पेपर पढ़ने पड़ते हैं। सारी न्यूज़ पेपर पढ़कर और फिर आपको सात आठ बजे तक आपको न्यूज़ देनी होती है। अगर ऐसे में कोई जल्दबाजी में एक आधी न्यूज़ रह जाती है तो आप परेशान न हुआ करिए, अगली वीडियो में वो न्यूज़ आ जाती है। तो मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को SCBRIBE कर लीजिए और लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में।